दोस्तों अगर हैजबेक गाड़ी का प्लान कर रहे हो तो ग्लेंजा को कैसे भूल सकते हो भाई और भाई यह तो भूला भी नहीं जाएगा क्योंकि आप जानते हो ना इसका एक सब्सिट्टूट मार्केट में आता है कौन बलेनो बलेनो की यह आप इसे सिस्टर पैरेंट भ मिलता है थोड़ा सा sportier की तरप यह आपको देखने के ल मिलेगा जैसे आप यह देखें फ्रण्ट से लग रहा है एकदम sporty फील आ रहा है हाँ यह तो यह चीज में है आपको ग्लेंजा बलेनों से थोड़ा सा अलग करती है तो आहाज हम डिटेल से बात करने वाले हैं यहां कि आपको ऐसे बहत्रीन अपडेट्स मिलते रहें तो स्वागते दोस्तों आप सभी का फिर से मेरी एक और नई वीडियो में गाड़ी हमारे सामने घड़ी वे टोईटा की ग्लेंजा बात होगी सब सब पहले एक शोरूम से की परती कितने की है तो यहाँ पर यह आपको 9,28,000 रुबगा एक शोरूम देखने के लिए मिलती है जो आउन रोड आता है आपको यह 10,80,000 रुबगा इसपास आउन रोड परती है फ्रेंड में बात करेंगे तो इसका जो एट्रेक करता वो है इसका फ्रेंड फेस या ही देखने में काफी अच्छा लगता है, काफी sportier feel कराता है अगर आप देखेंगे तो सेंटर में आपको टोईटा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है जिसमें से आपको connected chrome garnishing का work देखने के लिए मिलेगा नीचे bumper section में बात करेंगे तो यहाँ पर आपको mat mat grill portion देखने के लिए मिल जाता है और सबसे अच्छी चीज कहना यह देखे भई यहाँ पर आपको front से carbon fiber वाला touch देखने के लिए मिलता है जो गाड़ी के looks को और impressive बनाता है और sportier बनाता है side से देखेंगे तो यहाँ पर आपको chroming का work देखने के लिए मिल जाता है इसमें आपको अगर fog lamps लगवाने हैं तो आप after market यहाँ पर लगवा सकते हैं head lamps के अगर बात करेंगे तो यहाँ पर आपको LED projector head lamps देखने के लिए मिल जाते हैं अगर overall चोड़ाई की बात करेंगे गाड़ी की तो यहाँ पर आपको 1745 mm की overall width यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी hood में वही curtain creasers देखने के लिए मिलते हैं जो गाड़ी के looks को arid family के यहाँ पर बनाते हैं side portion से बात करेंगे तो गाड़ी का look आपको कुछ यहाँ पर यूँ देखने के लिए मिलता है side से भी गाड़ी बहुत बढ़िया लिए सेम वही जैसी बले आपको देखने के लिए मिलती है और टायर प्रफाइल की बात करेंगे तो 195 55 R60 का टायर प्रफाइल देखने के लिए मिलता है rear में आपको drum brakes ही देखने के लिए मिलते हैं OVM में बात करेंगे तो यहाँ पर आपको LED turn indicators देखने के लिए मिल जाएंगे और जो यहाँ पर आप देखेंगे डोस में यह यह आपका stock का पार्ट नहीं है यह आपको accessories में purchase करना पड़ेगा door handles में बात करेंगे तो यहाँ पर आपको chrome में door handles देखने के लिए मिल जाते हैं जिसमें आपको smart की entry का button देखने के लिए मिल जाएगा और rear में देखें जैसे drum brakes में ने काता वही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं wheel base की बात करूँगा तो 2520 mm का wheel base यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है same as the D's जैसा आपको इसकी taiser में देखने के लिए मिलता है और ground clearance की बात करूँगा तो यहाँ पर यह आपको 170 mm का देखने के लिए मिलता है rear से चलेंगे तो गाड़ी के भाई यहाँ पर आपको गाड़ी का लुक कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलता है यह देखे बाई सेंटर में आपको टोयटा का लोगों यहाँ पर देखने के लिए मिलता है जिसमां आपको प्लेसिंग कैमरे की भी मिलती है यहाँ पर यहां पर आपको देखे वाइपर है दिफॉगर है वाशर है हमूर्स टॉप लाइट है और पोल एंटिना देखने के यहां पे इनका नंबर दिस्क्रिफिशन बॉक्स में अपको उसको बताता है लोगर बंपर शेक्षन में बात करेंगे तो यहां पे आपको भाई वो पॉइंट्स में परकिंग सेंसर देखने के लिए मिल जाते हैं और तेल लैंप्स के अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपको यहाला पोर्शन तो आपको LED में मिल जाता है लेकिन जो इंडिकेटर मिलते हैं वो आपको हेलोजन में मिलेंगे रिवस लैंप आपको हेलोजन में मिलते हैं और यहाली जो ब्रिक लाइट है यह भी आपको हेलोजन में का बटन और फिर भाई ये मिलता है बूट कुछ इस तरीगे से बूट की इस बात करूंगा तो भाई तीन सो अठारा लिटर का बूट स्पेस देखने के लिए मिलता है और यह देखिए जो टायरों में लोगों होते हैं तोयटा वाले जो बैजिंग होते हैं वहां पर खाली बैज देखने के लिए मिल जाता है जो सीट मिलते हो 60-40 रेशियो में फोल्डेबल मिलती है यहां पर आपको पार्ट्सल ट्रे का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाता है तो भाई बूट में को इतना ही बूट को करता हूं बंद और चलते हैं गाड़ी के अंदर अंदर बलेनों में अगर आप देखेंगे तो आपको ब्ली स्टोन मिलता है तो थोड़ा सा डलने सो जाती है थोड़ा सा डाक ने सो जाती जिस वरचेस से स्पेस थोड़ा सा कम जैसा लगने लगता है थोड़ा सा बुजा बुजा जैसा यहां पर काफी खिला खिला देखने के लि मिलते हैं six speakers four speakers है two tweeters आपको देखने के लिए मिल जाएंगे फिर यहां पर बात करते हैं तो भाई आपको इसमें मिलते हैं six airbag यानि second top iron में तो आपको यहां पर six airbag देखने के लिए मिल जाते हैं फैबरिक में seats मिलती कुशनिंग ठीक ठाक अच्छी कासी मिलती है seat को hide adjust कर निकला option मिल जाएगा और यहां पर चकाओट करेंगे तो फूल टेंक का लिड का अप्शन मिल जाता है यहां पर आपको पॉकेट मिल जाते हैं जिसमां आपना टोल कॉइन वगरा रख सकते हैं और यहां पर आपको देट पैडल भी देखने कले मिल जा रहा है A B ही इसमें मिलेगा C आएगा ने क्योंकि भाई ऑटोमेटिक गाड़ी यहां पर आपको देखने कले मिलती है फिर अगर देखे भाई इंटीरियर लग रहा है ना थोड़ा सा प्रीमियूमनेस फील हो रहा है क् यहां पर आपको यह बीज और ब्लैक का कॉंबनेशन देखने कले मिलता है यह वाला पैटन पूरा ग्लॉसी ब्लैक में मिल जाएगा उपर यह आपको रॉफ ब्लैक देखने कले मिलता है मुजिक सिस्टम भाई याली एरिया देखेंगे तो 7-inch का इंफोड़ा सा बड़ा देना चाहिए था लेकिन अनट्र अपल के कारपफ़े लिए अपको मिल जाका यहाँ आपको इस हीवैंस मिल जाते है और यहां पर आपको टैप कड़े Can लैंट सकते हैं सब्सक्राइं तो यहां पर मिलेगा की इस तरी कुछ चाइब पैटन मिल से प्रीं तो मैनुवल है ड्राइव है न्यूटल है और रिवर्स है रिवर्स कैमरा भी मिलता है जैसे मैं आपको दिखाया था और बाकी चलो ओन करके दिखा देता हूं इसको हम दबाएंगे यहां और यह हो गया भाई इसका और कुछ तरीये से यहां पर आपको हैंड़ेक की प्लेसि करेंगे तो भाई यह मैनुवली एड्जस्टबल है रिडिंग लेम का उप्शन आपको हैलोजन में मिलता है यहां पर आपको मैक की प्लेसिंग है और यहां पर यहां पर चेक आउट करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा अब जैसे बैक गियर दालना था ना तो हम पहले ब्रे स्टेरिंग वील की फ्लेट बॉटम स्टेरिंग वील है और यहां पर वाईस कमांड के बटैन है यहां पर आपको म्यूजिक के कंट्रोल्स मिल जाते हैं सेंटर में टोईटा का लोगो मिल जाएगा स्टेरिंग की बात करेंगे तो इल्ट टेलिसकोपिक दोनों चीज़े है आपको देखने के लिए मिल जाती हैं left hand side में आपको वाइपर के गंट्रोल से right hand side में आपको head lamp और indicator के गंट्रोल मिलते हैं जो आटो में मिलते हैं cluster भाई आपको कुछ इस तरीके से मिल जाएगा left hand side में आर्पी मिटर है right hand side में speedometer है और वहीं पर उनी के नीचे देखेंगे तो जैसे speedometer के नीचे आपको fuel का option है जाएगा center में आपको mmid display मिल जाती है जिसे आप यहां से यह तो खेर आपका trip भी हो गया और यहां से आप चेंज करेंगे यह आपका पूरा चीजे चेंज करते रहता है यह जिस हिसाप साब को यहां पर देखना है उस हिसाप सापना set क कर सकते हैं बात करते हैं comfort की तो भाई वह मिलता है आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है सीट की कुश्णिंग भी आपको अच्छी खासी मिलती है सबसे चीज कहा है कि जो फ्रंट की सीट हैं वह काफी comfortable आपको मिलती है बकेट फिट में आपको देखने के लिए मिलती है यहां पर आपको देखेए लेधर आइट मां सॉफट टच मिल जा रहा है गलॉसी ब्लेक का क्रोमिंग में मिल रहे हैं यहां पर आपको स्पीकर की प्लेसिंग है बॉटल हुडर से चोट उसी में पॉकेट है और इंटीर रियर से कुछ यू मिलता है सब सची चीज कहना वही तीन एड्जसबल हैडर से आपको देखने के लिए मिल जा रहे हैं अब बैट के देखते ह है ओ सेकंड टॉप में भी नहीं मिलती लेकिन को ड्रावर से के विच आपको मैगजिन पॉकेट जरू मिल जाती है यहाप आपको रियर इस इवेंड मिल जाते हैं नीचे आपको फॉन रखने के लिए प्लेस भी मिल जाएगा फॉन तो खेर क्या ही रखेंगे छोटी मोटी चीज कुछ रख सकते हैं यहाप आपको grabbing handle मिल जाता है यहाप भी grabbing handle मिलेगा जिसमें आपको court hanker भी मिलता है और यहाप आपको reading lamp option मिल जाता है हेलो जन में comfort की बात करेंगे तो वह मिलता आपको कुछ अस्तरीक है यह देखो headroom space reclining angle ठीक ठाक यहाप आपको देखने के लि इंजन में क्या क्या चीज आपको देखने के लिए मिलती है थोड़ा सा heaviness feel तो हो रहा है यहां पर यह कुछ इसका engine compartment अगर engine की बात करूंगा तो यहाँ आपको मिल जाता है 1200 CC का force lander VVT engine देखने के लिए मिलता है जिसकी power आपको 89 bhp की देखने के लिए कि torque आपको 113 Nm का देखने के लिए मिलता है और अगर बात करेंगे यहां पर mileage की तो तेज केंपिल का mileage company कहती है जिसे आप extend भी कर सकते हैं मतलब करेंगे तभी जब आपकी driving condition थोड़ी सी अच्छी रहेगी और अगर ब्रेकिंग्स में बात करेंगे तो ABS EBD ब्रेकर सी जैसे features हैं हैं attraction attraction control hill hole control ESP जैसे features भी देखने के लिए मिल जाते हैं नीचे से अगर आप देखेंगे तो engine covered मिलता है पिछे से insulation cover मिलेगा hood में भी insulation cover आपको यहां पर देखने के लिम मिल जाता है और अकर बात करेंगे warranty की तो भाई तीन साल एक लाक किलमेंटर की warranty है आप आपको देखने के लिम मिलती से top तक करेंगे आपको देखने के लिम मिल जाता है जो वेरेंट हमारे साम गड़ा है second top वेरेंट खड़ा है price value हमने जान ली एक showroom value हमने जान ली कि भाई कितने के आपको मिल जा रही है अगर मेरी इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी help हुई हो तो वीडियो को like, comment और share जरूर कीजेगा और हाँ भाई जो लोग मेरे new viewers हो जाके चैनल को subscribe कर लेना बेल आगन को प्रेस कर लेना जिससे के आपको इसे बहतरीन updates मिलते रहें तो चले चलते हैं दोस्तों फिर मिलता आपसे कोई नए वीडियो में तब तक के लिए जै हिन